नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक कवर करने वाला हूँ कि मान लीजिए आपके पास पहले का एक 12 वोल्ट इन्वर्टर लगा हुआ है, वो आपका नॉर्मल इन्वर्टर हो सकता है या वो आपका solar इन्वर्टर हो सकता है। तो अब एक्चुअल में जैसे जैसे टाइम बीत रहा है वैसे वैसे हमारे घर पर इक्विपमेंट बढ़ते जाते हैं। मान लीजिए आपने आज के पाँच साल पहले एक solar इन्वर्टर लगवाया था एक सौ पचास एच की बैटरी के साथ, बट आज की डेट में रात में आपकी जो पावर की नीड है वो ज़्यादा हो चुकी है। ऐसे में क्वेश्चन ये है, या तो हम अपना ये इन्वर्टर बदल दें या इस इन्वर्टर को अपग्रेड करते हैं। तो अगर आपके पास भी एक 12 वोल्ट का इन्वर्टर है, पी डब्ल्यू एम टेक्नोलॉजी का है, एम पी पी टी है, नॉर्मल है, तो ऐसे इन्वर्टर पर जिसमें सिर्फ एक बैटरी सपोर्ट करती है, इसमें आप मल्टीपल बैटरीज कैसे लगा सकते हैं। यहाँ पर आपकी तीन बैटरी लगानी हो, चार बैटरी लगानी हो। और अब क्वेश्चन ये आएगा कि अब हम चार बैटरी या तीन बैटरी तो इसमें लगा देंगे, पर अगर हमारा solar इन्वर्टर है तो पी डब्ल्यू टेक्नोलॉजी का है तो मैक्स टू मैक्स 800 वाट तक का पैनल सपोर्ट मिलेगा। तो ऐसी कंडीशन में हम कैसे अपनी बैटरी को चार्ज करेंगे? तो इस वीडियो में आपको यही चीज़ें सब चीज़ पूरा डिटेल के साथ बताने वाला हूँ कि आपको जो अपना सिस्टम अपग्रेड करना है या आपको अपना जो स्टोरेज पावर है उसको बढ़ाना है, अपना इन्वर्टर ना बदलते हुए और ज़्यादा खर्चे ना करते हुए, कैसे solar panel बढ़ाना है, कितना solar panel बढ़ेगा, सब चीज़ पूरा डिटेल के साथ आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो की। चैनल पर नए हैं तो दोस्तों हमारे चैनल ग्रीन इंडिया solar को सब्सक्राइब कर लीजिए आप, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको सिर्फ ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलेगी और जेन्युइन इन्फॉर्मेशन मिलेगी जो आपके काफ़ी काम आएगी। तो चलिए अपनी चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर। यहाँ पर इस वीडियो में हम लोग बात कर रहे हैं सिर्फ एक 12 वोल्ट के इन्वर्टर की, क्योंकि 80% ऐसे लोग हैं जिनकी यहाँ 12 वोल्ट का ही इन्वर्टर लगा हुआ है। अब हम लोग यहाँ पर solar इन्वर्टर को चलिए ऐड कर लेते हैं। पहले जो हमारा इन्वर्टर था उस पर 800 वाट तक का हमारा पैनल सपोर्ट था और इस पर 12 वोल्ट की बैटरी लगी थी, मतलब सिंगल बैटरी इस पर लगी हुई थी। पर अब हमें इसको अपग्रेड करना है तो क्या करना होगा, पहले हम लोग डायग्राम के माध्यम से समझ लेते हैं। यहाँ पर ये इन्वर्टर से जो हमारा वायर निकल कर आया है, ये हमारा एक वायर हो गया और एक ये वायर हो गया। ये सिर्फ आपको समझाने के पर्पज़ से है कि एक बैटरी हमारे इस इन्वर्टर से कनेक्ट। अब हमें इस पर मल्टीपल बैटरी कनेक्ट करनी है तो ऐसी कंडीशन में सबसे अच्छा है हर एक बैटरी में plus minus plus minus plus minus होता है, तो हमें तीनों या चारों जितनी बैटरियां हैं सबके प्लस एक साथ और सबके माइनस एक साथ जोड़ लेने हैं। तो आप कितनी भी बैटरियाँ, आप पचास भी बैटरियाँ लगा देंगे तब भी आपका वो 12 वोल्ट ही रहेगा। आपको पैरेलल में सारे कनेक्शन कर देने हैं। तो जब आप पैरेलल में सारे कनेक्शन कर देंगे और आप इसको अपने इन्वर्टर से कनेक्ट कर देंगे तो इससे सिर्फ आपकी बैटरी के एच बढ़ने वाले हैं, वोल्ट नहीं बढ़ने वाला है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़। तो अब मान लीजिए हमने अपने इस पूरे सिस्टम में जो हमारा अभी 12 वोल्ट और सिंगल बैटरी का सिस्टम था, उसमें हमने चार बैटरीज को लगा दिया है, वो भी लगा दिया है। कैसे? पैरेलल, सबका प्लस जोड़ दिया और माइनस जोड़ दिया, तो हमारे पास प्लस माइनस बचा है। पर हमारे इन्वर्टर के ऊपर तो सिर्फ 800 वाट तक का पैनल सपोर्ट है, जिस वजह से ये बैटरियाँ तो चार्ज होने वाली है ही नहीं। ये इम्पॉसिबल हो जाएगा कि अगर 12 वोल्ट पर हम लोग 800 वाट, वाट के पैरेलल सपोर्ट पर चार बैटरियाँ या तीन बैटरियाँ इंस्टॉल करें। दो बैटरी है तो डेफिनेटली आपकी ये बैटरी कुछ हद तक 80% तक चार्ज हो जाएगी, पर उसके लिए आपको दिन में भी लोड नहीं चलाने को मिल पाएगा। तो ऐसे में अपग्रेड करना है तो अपग्रेड करने का सबसे अच्छा तरीका है मार्केट में अवेलेबल आपके solar चार्ज कंट्रोलर। इसका भी कनेक्शन बताऊंगा कैसे कनेक्शन करना है इनका। तो दोस्तों आप अपने बजट के हिसाब से आपको 4000 के बजट से लेकर 10,000 तक के बजट का एक 12 वोल्ट का अच्छे पावर पैनल सपोर्ट का solar चार्ज कंट्रोलर मिल जाएगा। I am not talking about any brands, अगर आप ब्रांड्स पूछेंगे तो मैं आपको वो भी बता दूंगा। तो अगर आप एक अच्छी कंपनी का कोई अच्छा थोड़ा सा महंगा 12 वोल्ट सपोर्ट करने के लिए कोई चार्ज कंट्रोलर लेते हैं तो नॉर्मली उन चार्ज कंट्रोलर में आपको 800 वाट से लेकर करीब 1200 वाट तक का पैनल सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जो कि क-, बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त होता है। अब अगर हमें चार बैटरियां लगानी है तो उस हिसाब से हमें पैनल का कैलकुलेशन भी करना पड़ेगा कि बैटरी चार्ज करने के लिए स्पेसिफिक कितना पैनल चाहिए। तो दोस्तों 300 वाट का पैनल हमें एक 100 एच की बैटरी को चार्ज करने के लगता है। तो यहाँ पर अगर हमारी 150 एच की बैटरी है तो 500 वाट का पैनल पर बैटरी के हिसाब से चाहिए। तो अब हमारे पास चार बैटरियां हैं तो पाँच डेढ़ डेढ़ सौ एच की, तो कम से कम चार का मल्टीप्लाई कर देंगे तो 2000 वाट का तो हमें पैनल सपोर्ट चाहिए। और ये भी बताऊंगा आपको कितना बैकअप एक्स्ट्रा बढ़ जाएगा पर बैटरी का कैलकुलेट करके। तो 2000 वाट का हमें कम से कम पैनल चाहिए ही होगा इन बैटरी को चार्ज करने के लिए। ऐसी कंडीशन में अगर आप किसी अच्छी कंपनी का जो करीब आपको सात हज़ार रुपये तक चार्ज कंट्रोलर देखने को मार्केट में मिलेगा, ऐसा कंट्रोलर लेते हैं तो आपको उसमें कम से कम 1200 वाट का पैनल सपोर्ट मिल जाएगा 12 वोल्ट के ऊपर। यहाँ बैटरी के ऊपर ही पैनल सपोर्ट मिलता है कि अगर आपका 12 वोल्ट है तो आपको 1200 वाट, 24 वोल्ट है तो आपको 2000 वाट। ऐसे करेंगे तो करीब 2000 वाट का आपका देखिए 1200 आपके चार्ज कंट्रोलर का, 800 वाट या 1000 वाट आपके solar, ये solar इन्वर्टर का 2000 वाट का पैनल सपोर्ट आपका मिल जाएगा। तो अब ये तो बिल्कुल कंफर्म हो गया कि अब आपकी बैटरी इस सिस्टम से ईजिली चार्ज हो जाएगी। तो आपने मात्र सात से आठ हज़ार रुपये खर्च किए और अपना जो स्टोरेज था वो इंक्रीज कर लिया। और सबसे अच्छा फ़ायदा कंट्रोलर का ये रहता है कि मान लीजिए हम आगे चलकर फिर से एक, अ, पी डब्ल्यू एम या एम पी पी टी कोई भी इन्वर्टर ले रहे हैं जिसमें हमारा 2000 या 2500 वाट तक का पैनल सपोर्ट है, पर हमें और नीड पड़ रही है इन फ्यूचर के अकॉर्डिंग मैं बात कर रहा हूँ। तो ऐसी कंट्रोल कंडीशन में आपका जो ये कंट्रोलर होगा ये आपके बैटरी में पैनल के सपोर्ट को बढ़ाने का काम करेगा। आपने 24 वोल्ट लिया है तो करीब 2000 वाट का पैनल सपोर्ट इस पर भी मिल जाएगा। तो मतलब 2000 वाट अपने इन्वर्टर से और 2000 वाट कंट्रोलर से दोनों को कनेक्ट, कनेक्ट कराकर जोड़ सकते हैं।
तो ये तो हो गया कंट्रोलर की बात। अब इसका कनेक्शन कैसे करना है? इसका कनेक्शन भी दोस्तों बिल्कुल सिंपल है। जैसे ये हमने चारों बैटरियों के प्लस प्लस एक साथ जोड़ लिए हैं, प्लस प्लस इसके ये जोड़ लिए हैं, और अगर इसका माइनस थ्री पॉइंट हम लोग यहाँ से निकाल लेते हैं, ये ये एक्चुअली बैटरियाँ थोड़ा सा अलग स्ट्रक्चर में, तो यहाँ पर हमें एक प्लस मिल जाएगा और एक माइनस मिल जाएगा, और इन सबको प्लस प्लस जोड़ना है, माइनस माइनस जोड़ना है, ये ध्यान रखिएगा। तो जो आपके इन्वर्टर के वायर आएंगे वो भी इसके प्लस प्लस से और माइनस माइनस से ऐड हो जाएगा। और जो ये कंट्रोलर दिया गया है, कंट्रोलर में भी आपको दो वायर मिलते हैं, तो यहाँ पर जो एक प्लस होगा और यहाँ पर एक होगा माइनस। तो इसका प्लस जिसमें इन्वर्टर का प्लस जोड़ा है उसका, और जिसमें इसका माइनस जोड़ा है वो माइनस जोड़ देंगे। solar panel आपके कंट्रोलर में जो अलग solar panel लगे हैं वो अलग रहने देंगे। ये मान लीजिए हमारे अलग solar panel लगे हैं इस पर, और इन्वर्टर के जो अलग solar panel लगे हैं वो अलग रहने देंगे। तो इसका फ़ायदा ये होगा कि जैसे मान लीजिए हमारा दिन का करीब 300 वाट तक का लोड चल रहा है, तो हमारे पास अगर solar इन्वर्टर है तो डे का लोड हम डायरेक्ट solar panel से चला रहे हैं और कंट्रोलर लगातार हमारी बैटरियों को फिल करने का काम कर रहा है। ये एक ऐसा तरीका है जिससे आप अपने सिस्टम को अपग्रेड कर सकते हैं और ये बजट फ्रेंडली भी होने वाला है। बजट फ्रेंडली कैसे कि अभी मान लीजिए आपके पास एक बैटरी है, आपने धीरे से दो बैटरी कर ली और आपके पास एक कंट्रोलर है तो आपने फिर 300 वाट या 500 वाट तक का पैनल लगा लिया। फिर आपने चाहा कि एक बैटरी और बढ़ा लेंगे तो इसमें आपने 500 वाट का पैनल और बढ़ा लिया, 1000 वाट का कर लिया। तो जितना बैटरी आप बढ़ाते जाएंगे उस बैटरी के हिसाब से आप कंट्रोलर में अपने उतने पैनल ऐड करते जाएंगे तो आपकी बैटरियां भी चार्ज होती रहेंगी और आपको एक साथ जो लाखों रुपए का खर्चा हमें किसी भी solar system को लगाने में करना पड़ता है उस खर्चे से आप डेफिनेटली बच जाएंगे। धीरे धीरे हर साल या जैसे आपका बजट हो बीस हज़ार पच्चीस हज़ार रुपये लगा लगा कर आप अपना ये सिस्टम अपग्रेड कर लेंगे। तो I hope आप सभी को ये वीडियो में जो जानकारी मैंने दी है वो पसंद आई होगी, क्योंकि कई लोगों का ये सवाल था कि हमें अपने सिस्टम में कंट्रोलर और इन्वर्टर दोनों एक साथ लगाने हैं, कैसे अपग्रेड करना है, क्या चीज़ें हैं। तो मैंने इसी वीडियो में ये आपको बताने की कोशिश की है। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ करते हैं आज के इस वीडियो का हम लोग यहीं पर एंड। अगर आपको वीडियो पसंद आया था तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए थे तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई अपडेट के साथ।